हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे किचन में। आज मैं मार्केट से आ रही थी तो रास्ते में ठेले वाले के पास कुछ लोग मोमोज खा रहे थे तो मेरा भी मोमोज खाने का दिल किया तो सोचा कि घर पर ही बना लिया जाए। आज हम बनाएँगे स्टीम मोमोज, तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे एक कटोरी मैदा, उसमें पंद्रह से सोलह मोमोज बन जाएँगे। अब एक बाउल में मैदा में चुटकी भर नमक व थोड़ा सा तेल ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब पानी डालकर अच्छे से गूंद लेंगे और देखो कुछ ऐसा दिखेगा। अब इसको 10 से 15 मिनट अच्छे से ढककर रख देंगे। अब मोमोज फिलिंग के लिए मैंने एक गाजर कस ली, आधी गोभी कस ली, एक छोटा अदरक टुकड़ा कस लेंगे। अब तीनों को एक बाउल में लेकर इसमें स्वाद अनुसार नमक मिक्स कर देंगे और 10 से 15 मिनट ढक कर रख देंगे। 10 से 15 मिनट बाद पत्ता गोभी व गाजर का पानी निचोड़ देंगे। अब मोमोज की फिलिंग तैयार है। नेक्स्ट स्टेप में मैदे के आटे को 10 से 15 मिनट हो गए हैं तो अब इसकी गोलियाँ बना लेंगे। एक एक गोली तेल लगाकर बेलेंगे और उसमें फिलिंग भर लेंगे। इसके चारों ओर पानी लगाकर इसको समेटकर मोमोज वाले शेप दे देंगे। इस तरह सारे मोमोज तैयार कर लेंगे। अब स्टीम करने के लिए हम एक पतीले में पानी भर लेंगे, उसमें पानी डालकर गर्म करने रख देंगे। जब पानी गर्म हो जाए तो देखो दोस्तों, इस तरह से छेद वाली प्लेट लेंगे और उस पर ऑयल लगाएँगे और इस पर मोमोज रख देंगे और ढक देंगे। लगभग 15 मिनट स्टीम होने देंगे। देखिए स्टीम मोमोज तैयार है। ये देखिए दोस्तों, अंदर की फीलिंग लग रही है ना बाजार वाला मोमोज। अब इसे चटनी से लगाकर खा सकते हैं। chutney recipe के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगी। कमेंट करके बताइए कि मोमोज किस किस को पसंद है। अगर video अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी कीजिए। Thanks for watching, bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट video में।